हेलो दोस्तों, अक्सर बॉलीवुड और कंट्रोवर्सीज अक्सर एक दूसरे के साथ साथ चलते हैं और जब बात हो विवादों की तो भट्ट परिवार कंट्रोवर्सीज में सबसे आगे है। आज इस वीडियो में हम बॉलीवुड के सेक्स स्कैंडल के सरताज mahesh bhatt और उनकी फैमिली के बारे में बात करेंगे। यहाँ mahesh bhatt के बारे में जितनी बातें की जाए उतना कम पड़ जाता है। mahesh bhatt बोल्ड कंटेंट की फिल्में बनाने में हमेशा से फेमस रहे हैं। अपने बोल्ड कंटेंट फिल्मों के अलावा mahesh bhatt सबसे ज्यादा अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर सुर्खियों में बने रहते हैं। आपको बता दें कि mahesh bhatt अपने पिता से अलग रहते थे। उनके माता-पिता की शादी नहीं हुई थी। mahesh bhatt के पिता हिंदू और माता मुस्लिम थी, इसलिए वह दोनों से दूर ही रहते थे। mahesh bhatt कॉलेज के ज़माने से ही बहुत ज़्यादा रोमांटिक किस्म के इंसान थे। कॉलेज के समय में वह लोरियन नाम की एक लड़की से प्यार करते थे। बाद में उन्होंने लोरियन का नाम बदलकर किरण कर दिया था। किरण से mahesh bhatt के दो बच्चे हुए, pooja bhatt और राहुल भट्ट। लेकिन शादी के बाद भी mahesh bhatt के एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स रुके नहीं। वह आशिक मिजाज के आदमी है। इसी वजह से mahesh bhatt के कई एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर रहे। उन्नीस सौ निन्यानवे में परवीन बाबी और mahesh bhatt एक दूसरे के प्यार में पड़ गए। उस समय mahesh bhatt शादीशुदा थे और परवीन कबीर बेदी के साथ ब्रेकअप के सदमे से उबर रही थी। फिर mahesh bhatt की जिंदगी में एंट्री हुई सोनी राजदान की और महेश की पत्नी किरण को इसके बारे में पता चला तो उन्होंने mahesh bhatt से तलाक ले लिया और फिर सोनी राजदान से शादी कर ली और इनसे उनको दो बेटियां हैं, आलिया भट्ट और शाहीन भट्ट। कभी आपने यह सुना है कि एक बाप अपनी बेटी से शादी करना चाहता है? इसकी उम्मीद आप mahesh bhatt से ही लगा सकते हैं। mahesh bhatt उस समय चर्चाओं में आ गए थे जब एक मैगजीन के कवर पर उन्होंने अपनी बेटी pooja bhatt को लिप लॉक करते हुए तस्वीरें खिंचवाई थी। लेकिन बात यहीं नहीं रुकी। एक इंटरव्यू में उन्होंने साफ-साफ यह भी कह दिया था कि वह पूजा से शादी करना चाहते हैं। mahesh bhatt ने कहा कि यदि पूजा मेरी बेटी ना होती तो मैं उनसे शादी भी कर लेता। mahesh bhatt के इस इंटरव्यू के बाद यह बातें भी बहुत ज्यादा वायरल हुई थीं कि आलिया भट्ट mahesh bhatt और pooja bhatt की बेटी है। सबसे बड़ी कंट्रोवर्सी के बारे बताए तो वो ऐ है कि mahesh bhatt का नाम रिहा चक्रवर्ती के साथ भी जुड़ चुका है। रिहा चक्रवर्ती की mahesh bhatt काफी नजदीकियां देखने को मिलती थी। रिहा और महेश का यह रिश्ता तब सामने आया जब mahesh bhatt के सत्रहवें के जन्मदिन पर रिहा ने काफी सारी पोस्ट शेयर की। mahesh bhatt ने सुशांत सिंह के सुसाइड के वक्त उन्होंने काफी सारे बयान भी दिए थे। इस वजह से उनको काफी सारी ट्रोलिंग का सामना करना पड़ा था।